आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि इनमें से किसके फ्रूट में Accrescent सेपल्स फ्रूट के साथ एसोसिएटेड रहते हैं। तो सबसे पहले तो इन टर्म्स का हम मतलब समझ लेते हैं। यहाँ पर सेपल्स जो टर्म है ये फ्लावर की MORPHOLOGY के साथ रिलेटेड है और फ्लावर हम जानते हैं कि हमारे FLOWERING PLANTS या एंजियोस्पर्म्स जो होते हैं उनमें पाया जाने वाला एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के एक यूनिट की तरह फंक्शन करता है। तो क्योंकि FLOWERING PLANTS हमारे प्लांट किंगडम के अंदर एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही डाइवर्सिफाइड ग्रुप है, तो फर्दर उनको कई फैमिलीज में क्लासिफाई कर रखा है और इन डिफरेंट फैमिलीज में फ्लावर की MORPHOLOGY भी काफ़ी वेरी करती है। तो बेसिकली फ्लावर में हम यही देखेंगे कि हमें चार वर्ल्स नज़र आते हैं, जिसमें से जो आउटर मोस्ट वर्ल होता है ये वर्ल कैलिक्स कहलाता है और कैलिक्स के अंदर हम देखेंगे कि हमें सेपल्स नाम के ग्रीन लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स मिलते हैं जो कि फ्लावर के बाकी तीनों इनर वर्ल्ड्स को प्रोटेक्ट करके रखते हैं। तो बेसिकली सेपल्स फ्लावर की MORPHOLOGY का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। एक ऐसा एक्सेसरी वर्ल है ये कैलिक्स जिसके अंदर सेपल नाम के स्ट्रक्चर हमको मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर Accrescent टर्म जो यूज कर रखी है इससे हमारा मतलब होता है एक परसिस्टेंट टाइप का कैलिक्स, एक परसिस्टेंट टाइप का सेपल, क्योंकि हम देखते क्या है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रोसेस जब हो जाती है तो उसके बाद फ्लावर में जो ओवरीज होती हैं ये राइपन होके फ्रूट में डेवलप होंगी, तो ओवरी राइप होके फ्रूट बन जाएगी और ओवरी ने अपने अंदर जो ओव्यूल्स एनक्लोज कर रखे थे ये ओव्यूल्स फर्टिलाइज होने के बाद सीड बन जाएँगे। तो जब ये फ्रूट डेवलपमेंट की स्टेज आ गई, फर्टिलाइजेशन हो गई, तो फ्लावर के बाकी सारे जो वर्ल्स हैं, इसके सेपल्स हैं, इसके पेटल्स हैं, इन सब की तो कोई ज़रूरत नहीं है, स्टेमन की भी कोई ज़रूरत नहीं है, उसका काम हो गया है। तो यही देखा जाता है कि फ्रूट डेवलपमेंट जब हो रही है तो फ्लावर के बाकी सारे वर्ल्स जो हैं ये विदर हो जाते हैं, यानी ड्राई होके, डीजनरेट होके ये फॉल ऑफ हो जाते हैं। तो मेनली फ्रूट डेवलपमेंट जो होती है कैसे होती है, ओवरी राइपन होके फ्रूट बना दिए और बाकी जो प्लांट के हिस्से हैं जैसे इसके सेपल, पेटल, ये ड्राई होके नीचे गिर जाते हैं। लेकिन परसिस्टेंट सेपल से हमारा यही मतलब है कि फ्रूट डेवलपमेंट के बाद भी ये सेपल्स ड्राई नहीं हुए, गायब नहीं हुए, डिजेनरेट नहीं हुए और मैच्योर फ्रूट के अंदर, डेवलप्ड फ्रूट के अंदर भी हमको ये नजर आ रहे हैं। तो इस तरह की कंडीशन हमें कैलिक्स की ज़्यादातर किसमें देखने को मिलती है? सबसे कॉमन एग्जाम्पल हमारे पास हो जाती है हमारी पटेटो फैमिली, सोलेनेसी फैमिली। और क्योंकि टमेटो भी एक हमारी पटेटो फैमिली का ही मेंबर है, बेरी टाइप का ये फ्रूट प्रोड्यूस करता है, फ्लेशी फ्रूट। लेकिन इसमें हम देखेंगे यहाँ पर जो बेरी बनी हुई है ये तो ओवरी के राइपन होने से ही बनी है, लेकिन इसमें ऊपर जो हमें डंठल नजर आता है, ये जो ग्रीन स्ट्रक्चर्स हमें नजर आ रहे हैं, ये इसके एक क्रेसेंट सेपल्स हैं जो कि फ्रूट के मैच्योर होने के बाद भी उसके ऊपर टिके रह गए। तो इस तरह की कंडीशन का सही एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन डी टमेटो हो जाता है। और इसके अलावा हमारी पटेटो फैमिली के दूसरे मेंबर्स में भी, जैसे कि एग्जाम्पल ले लें चिली का, मिर्च में भी इस तरह का डंठल हमें मिलता है, परसिस्टेंट सेपल्स मिलते हैं। इसके बाद बैंगन, ये भी हमारी पटेटो फैमिली में आ जाता है, इसमें भी हमें डंठल मिलता है। तो ये डंठल असल में क्या है, ये ऐसे सेपल्स हैं जो ज़्यादातर फ्लावर्स में तो जो हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन गायब हो जाते हैं, मैच्योर फ्रूट में हमें मिलते नहीं है, फ्रूट डेवलपमेंट के समय हट जाते हैं। पर टमेटो जैसे कुछ एग्जाम्पल्स में ये सेपल्स एक क्रेसेंट होते हैं, यानी फ्रूट डेवलपमेंट के बाद भी परसिस्टेंट रहते हैं और इस तरीके से डंठल के फॉर्म में हमें फ्रूट के ऊपर ये स्ट्रक्चर नजर आते हैं। तो ऑप्शन डी सही आंसर हमारा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।